हाय गाइस, मैं हूं अजय कंबोज और अब हम एक pharma franchise marketing course शुरू करने जा रहे हैं। तो जो ये वीडियो है ये उसका इंट्रोडक्टरी वीडियो है कि उसमें हम क्या-क्या कवर करेंगे। थ्रू आउट पूरे कोर्स हम काफ़ी डिटेल में कवर करेंगे। तो पहले ये इंट्रोडक्शन ले लेते हैं कि उस कोर्स में क्या-क्या होगा। इस कोर्स में हम basically pcd pharma franchise marketing के बारे में सीखेंगे कि कैसे आप क्लाइंट ले सकते हो, कैसे नहीं ले सकते हो। तो ये कोर्स जितने भी फ्रेश कैंडिडेट आते हैं pharma franchise marketing में, उनके लिए, एक्सपीरियंस वालों के लिए अगर वो कुछ लेना चाहते हैं, हाँ, हमारे एक्सपीरियंस से कुछ सीखना चाहते हैं तो उनके लिए भी यूजफुल होगा। उसके अलावा बहुत पर्सन खुद ही इंडिविजुअली काम करते हैं, कुछ एंटरप्रेन्योर्स इंडस्ट्री में जो स्टार्टिंग लेवल पे, उनके लिए भी बेनिफिट हो सकता है, या दूसरे इंडिविजुअल्स जो पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड या इंडिया किस तरह क्लाइंट या डिस्ट्रीब्यूटर्स या फ्रेंचाइजी ढूंढे जाते हैं, उन सब के लिए ये एप्लीकेबल होगा। इस कोर्स का बेसिक Purpose यही है कि कैसे हम सक्सेसफुल हो सकते हैं, ये जानना, ये सीखना कि कैसे हम फ्रेंचाइजी distributors में या दूसरे डिस्ट्रीब्यूटर्स, आप किसी भी सिस्टम में, चाहे वो आयुर्वेदिक हो, न्यूट्रास्यूटिकल्स हो या किसी उसमें कैसे हम पीसीडी फ्रेंचाइजी ढूंढ सकते हैं, डिस्ट्रीब्यूटर ढूंढ सकते हैं, उसके लिए ये बेनिफिशियल होगा काफ़ी। इस कोर्स को हमने दो पार्ट्स में और सेवन चैप्टर्स में बांटा हुआ है। पहले बेसिक्स से हम शुरुआत करेंगे, उसके बाद ग्रेजुअली हम टेक्निक सीखेंगे, मेथड सीखेंगे और कैसे फाइनलाइज करते हैं डिस्ट्रीब्यूटर्स को, फ्रेंचाइजीज को, वो सब सीखेंगे। जो फर्स्ट पार्ट रहेगा वो रहेगा basic knowledge of pharmaceutical industry. इस पार्ट को हम तीन चैप्टर्स में डिवाइड करेंगे। पहला चैप्टर रहेगा कि what is pharma franchise, क्या होती है, कैसा pharma franchise Model है, क्या Benefits है, क्या Profitability Ratio रहेगी। दूसरे चैप्टर में हम बात करेंगे कि आपके अपनी pharmaceutical company के बारे में आपको क्या नॉलेज होना चाहिए और क्या एक डिस्ट्रीब्यूटर चाहता है। उसके बाद उसकी साइकोलॉजी समझने के बाद हमारे लिए आसान हो जाता है, तो उसके बारे में जानेंगे कि क्या साइकोलॉजी होती है, कैसे हम डिस्ट्रीब्यूटर्स को समझ सकते हैं। और थर्ड चैप्टर जो रहेगा वो pharmaceutical industry के बारे में रहेगा, उसकी कुछ टर्मिनोलॉजी, पैकिंग के बारे में जानने के बारे में रहेगा। सेकंड पार्ट को हमने नाम दिया है Sales Process. इसमें sales के बारे में जानेंगे, बेसिक नहीं जानेंगे, इसमें सीधा प्रैक्टिबिलिटी के बारे में जानेंगे कि कैसे हम Sales Process कर सकते हैं। Sales Process को हमने चार चैप्टरों में डिवाइड किया है। पहले जो Chapter 4 में हम आइडेंटिफाई करेंगे प्रोस्पेक्ट को कि कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, तो हमारा कस्टमर हो सकता है, उसको आइडेंटिफाई करेंगे। Chapter 5 में हम जो बात करेंगे वो Lead Generation की करेंगे कि कैसे हम क्वेरीज पा सकते हैं फ्रेंचाइजी के लिए और कैसे हम अपने प्रोस्पेक्ट को अप्रोच कर सकते हैं। जो Chapter 6 रहेगा वो फॉलोअप रहेगा कि जो हमारे पास क्वेरी आते हैं उनको हम कैसे फॉलोअप ले सकते हैं। और जो सेवन चैप्टर रहेगा उसमें हम सेल को क्लोज करने के बारे में डिस्कस करेंगे।
कोर्स में क्या क्या रहेगा आप बेसिक बेसिक से जान लेते हैं कि उसमें Basic Knowledge होगी pharmaceutical industry की, किस टाइप टाइप्स कितने होते हैं, नेचर ऑफ डेवलपमेंट के हिसाब से, सेलिंग के हिसाब से ड्रग्स को कितने टाइप में हम डिवाइड कर सकते हैं, pharmaceutical market साइज कितना है, क्या क्या ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज होती है, और अगर हम मार्केटिंग और सेलिंग किस तरह कर सकते हैं, फार्मा किन किन तरह से कर सकते हैं pharmaceutical industry में, फ्रेंचाइजी क्या होती है, दूसरी इंडस्ट्रीज में फ्रेंचाइजी मॉडल कैसा रहता है, pharma franchise क्या होती है, फार्मा में फ्रेंचाइजी मॉडल कैसा रहता है, क्या Benefits रहते हैं, क्या एडवांटेज रहते हैं, क्या Profitability Ratio रहती है, क्या हमें Basic Knowledge होनी चाहिए pharmaceutical company के बारे में जिसमें हम काम कर रहे हैं, जिसकी हम फ्रेंचाइजी ढूंढ रहे हैं, franchise distributors के बारे में हमें क्या नॉलेज होनी चाहिए, sales टाइप क्या क्या होते हैं, क्या नेट रेट किसको कहते हैं, price to retailer, price to stockist क्या होते हैं, कैसे कैलकुलेट होते हैं, क्या स्कीम होती है, क्या ऑफर होते हैं, पैकेजिंग टर्म क्या रहती है, टाइप्स ऑफ मेडिसिन के बारे में थोड़ा डिस्कस करेंगे डोजेज फॉर्म के मामले में, उनके इंडिकेशन के हिसाब से कितनी मेडिसिन होती है, कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि हमारा जो Proposed customer होगा pharma franchise company के लिए वो कैसे हो सकता है, कैसे फाइंड कर सकते हैं, क्या मेथड रहेंगे प्रमोशन एडवर्टाइजमेंट के, डिजिटल मार्केटिंग क्या होती है, ट्रेडिशनल तरीके कौन कौन से होते हैं फ्रेंचाइजी मार्केटिंग के, कैसे हम फॉलोअप ले सकते हैं, किसी के प्रोस्पेक्ट हो, कई तरह के क्वेरीज आती हैं उनको डिवाइड किया गया है, कैसे हम सेल को क्लोज कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या होते हैं pharma franchise marketing के, और भी काफ़ी कुछ हम इस कोर्स में कवर करेंगे। उम्मीद करेंगे ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए अच्छी होगी। Thanks for watching.